Good afternoon and very warm welcome to today's training और आज हम फाइनली एड्स मैनेजर के बाद बात करेंगे फेसबुक पे लीड एड कैसे सेट करते हैं। Uh, एक स्टेप वाइज प्रोसीजर है स्टेप वाइज प्रोसेस है जो हमें फॉलो करना है। और it's really important that we understand कि लीड्स कहाँ से आती हैं और कैसे हम बेटर लीड्स लेके आ सकते हैं जो कन्वर्ट हो बिज़नेस में। जितना आप बेटर क्वालिटी लीड जनरेट करेंगे, जितना आप ज़्यादा से ज़्यादा अच्छी क्वालिटी के लीड जनरेट करेंगे, उतना ही उसका इम्पैक्ट दिखने को मिलेगा हमें रिक्रूटमेंट में। क्योंकि we have been talking that आपका जो प्रोस्पेक्टिंग है that is directly proportional to the rate of recruitment you have जितना ज़्यादा आप प्रोस्पेक्ट करेंगे, जितना ज़्यादा अच्छा प्रोस्पेक्ट करेंगे, उतना ही आपका रिक्रूटमेंट बेटर हो जाएगा। और आज के ट्रेनिंग के लिए हमारे पास डेमो रहेगा तो हमने सुस्मिता का अकाउंट यूज़ किया है तो मैं अभी स्क्रीन शेयर कर रहा हूँ। एंड यहाँ से let's go to Susmita page. I am hoping you have a page okay and page से हम प्रमोशंस कर सकते हैं। I talked about this thing that कि आपका जो पेज है, यहाँ से पहले आपको प्रमोशंस करने हैं। एक बार जब आपको प्रमोशन समझ में आ जाएँगी, उसके बाद आपके लिए एडवर्टाइजिंग और भी आसान होती है। That is like you know the integral अगर मैं बेसिक्स की बात फिर से कहूँ, सबसे पहले मुझे पेज होना चाहिए। पेज का मेरे पास एक कंटेंट और एडिटोरियल का प्लानर होना चाहिए। मुझे वहाँ पे अपनी ब्रांडिंग ऑथेंटिसिटी ऑथेंटिसिटी क्रेडिबिलिटी इन सारी चीज़ों पे काम करना है। एंड then वहाँ से जो भी रेलिवेंट कंटेंट है, जो मैं चाहता हूँ बूस्ट करूँ प्रमोट करूँ I start using the Facebook promotions और जब मैं प्रमोशन पे क्लिक करता हूँ तो हमारे पास बहुत सारे ऑप्शन है। मैं अपने पोस्ट को भी बूस्ट कर सकता हूँ और यहाँ पे मेरे पास और भी मल्टीपल ऑप्शंस आते हैं जहाँ से मैं प्रमोशन रन कर सकता हूँ। मैं व्हाट्सएप पे मैसेजेस लेके आ सकता हूँ या इनबॉक्स में। I can get more calls to my business अगर मेरा वेबसाइट है, मेरा ब्लॉग है, वहाँ पे मैं लोगों को भेज सकता हूँ। मेरे मैसेंजर में you know message आना शुरू हो जाएगा। अपने पेज की uh, जो लाइक्स हैं उनको मैं बढ़ा सकता हूँ। लोकल बिज़नेस में मैं प्रमोशन कर सकता हूँ और लीड्स भी मैं लेके आ सकता हूँ। So if you look at it जो भी मुझे बिज़नेस के लिए चीज़ें रिक्वायर्ड हैं वो मैं प्रमोशन से भी करता हूँ। और प्रमोशन काफ़ी क्विक होते हैं, काफ़ी इजी होते हैं। यानी यहाँ से भी आप एक लीड एड सेट कर सकते हैं। ये आपके मोबाइल पे भी ऑप्शन होता है, डेस्कटॉप पे भी ऑप्शन है और अगर आप एड्स मैनेजर या पेज मैनेजर ऐप यूज़ करते हैं, वहाँ पे भी आपको इन चीज़ों का ऑप्शन मिलता है। But it is really important like you know thing to have.
I am sure कि हमने लास्ट टाइम जब डेमो लिया था बूस्ट पोस्ट का uh, अगर आप यहाँ पे देखोगे सारी प्रमोशंस में क्या डिफरेंस है? डिफरेंस बस एक ही चीज़ है, वो है ऑब्जेक्टिव और हर बार जैसे मैं कहता हूँ कि आप जब भी कोई चीज़ प्रमोट करते हो, उसका ऑब्जेक्टिव एक ही होना चाहिए। एक पोस्ट के दो ऑब्जेक्टिव नहीं हो सकते कि लोग मुझे व्हाट्सएप भी करें, लोग मुझे मैसेज भी करें। लोग मुझे मैसेज भी करें, लोग मुझे कॉल भी करें। नहीं, एक ही ऑब्जेक्टिव होता है और हमेशा से हमें क्या करना होता है, उसी ऑब्जेक्टिव को, उसी पर्टिकुलर ऑब्जेक्टिव को कंसिडरेशन में लेना होता है so that this action happens यानी अगर मैं चाहता हूँ कि मुझे वहाँ से ज़्यादा से ज़्यादा लोग कॉल करें, मैं दूसरा ऑब्जेक्टिव चूज़ करूँगा। यहाँ पे फिर मैं अपना नंबर नहीं दूँगा कैप्शन में व्हाट्सएप का लिंक नहीं दूँगा। क्यों? क्योंकि that does not make any sense Facebook confuse होता है। What does this person want जब तक आप अपने ऑब्जेक्टिव में काफ़ी स्पेसिफिक नहीं रहेंगे, आपके प्रमोशंस अच्छा परफॉर्म नहीं करेंगे। तो वेरी इंपॉर्टेंट ओके तो यहाँ से भी आप देखो, आपके पास बहुत ऑब्जेक्टिव है। जैसे I want more messages coming on my Insta on my Messenger या मुझे पेज लाइक्स बढ़ाने हैं more and more people should like my business community out here मुझे लोकल बिज़नेस प्रमोट करना है मे बी अपने दो किलोमीटर, तीन किलोमीटर रेडियस में कितने लोग हो सकते हैं जो मेरे बिज़नेस में इंटरेस्टेड हैं, या मुझे लीड्स जनरेट करनी है, उसके लिए मैं कॉन्टैक्ट फॉर्म सेट करता हूँ। तो ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है कि एक बार जब मैं अपने पेज मैनेजर में जाता हूँ सॉरी पेज में जाता हूँ प्रमोशन टैब में, मैं उन प्रमोशंस को ट्राई आउट कर लूँ और एक बार जब मुझे प्रमोशन समझ आ गई, उसके बाद मैं आऊँगा अपने फेसबुक एड्स मैनेजर में। जैसे Facebook dot com slash ads manager में आते हैं आप तो आपका जो एड है यहाँ से रन होने लगता है। लास्ट टाइम भी ट्रेनिंग में मैंने आपको काफ़ी डिटेल्ड ओवरव्यू दिया था, एक एड्स मैनेजर में क्या क्या चीज़ें होती है, जैसे सेटिंग्स में आप क्या कर सकते हैं, हेल्प में आपको कैसे जाना है, राइट और भी काफ़ी एडवांस चीज़ें हैं बिज़नेस मैनेजर में, बट I don't think कि हम उतना जाने की ज़रूरत है अभी। क्योंकि आज हम डेमो ले रहे हैं तो क्विकली से like you know let us set up an ad. तो अभी जब मैं एड्स मैनेजर में आया, अभी देखो यहाँ पे कोई कैंपेन रन नहीं हो रहा है। सबसे पहले आइडियली मुझे क्या करना चाहिए, मुझे सेटिंग्स में जाना चाहिए। थोड़ा सा स्लो चल रहा है, I don't know why my internet is bit slow.
So payment settings में आऊँगा मैं और यहाँ पे मैं अपना पैसा ऐड कर दूँगा। So whatever money I want to add अब जैसे लाइक you know मेरा मंथ ऑफ़ September को लेके मेरा बजट है दस हज़ार रुपए, मुझे दस हज़ार के एड एंड प्रमोशन चलाने हैं। तो यहाँ पे मैं दस हज़ार रुपए ऐड करूँगा and I can use like you know my debit credit card net banking के options so that like you know मेरा पेमेंट यहाँ पे ऐड हो गया। That is important क्योंकि अगर आपके अकाउंट में फंड्स नहीं है, आपका एड रन नहीं होगा, आपके एड अकाउंट में प्रॉब्लम्स आ जाएँगी। So that's like you know the basic right so when I come to my ad manager यहाँ पे देखो अभी कोई भी कैंपेन नहीं है, या तो यहाँ से मैं क्रिएट एड पे क्लिक करूँगा, या फिर यहाँ से मैं आप देखो क्रिएट पे क्लिक करता हूँ। Now the moment I click on create यहाँ पे देखो क्या होता है अगेन मुझे ऑब्जेक्टिव कहता है चूज़ करो। आपका ऑब्जेक्टिव क्या है? इस एड से आप क्या चाहते हो? क्या आप चाहते हो कि आपका जो पर्सनल ब्रांड है उसकी अवेयरनेस बढ़े? आप जो कंटेंट पोस्ट करते हो उसका रीच काफ़ी ज़्यादा एनहांस हो? आपको एंगेजमेंट चाहिए, आपको लीड चाहिए, आपको मैसेज चाहिए तो मैं कहूँगा मुझे एक लीड जनरेट करना है। I want to generate leads right तो मैं किस पे क्लिक करूँगा? लीड जनरेशन पे। तो मेरा ऑब्जेक्टिव क्या है? Lead generation as simple as that और लीड जनरेशन में और बाकी सारे एड्स का फॉर्मेटिंग सेम रहता है। ऑब्जेक्टिव चूज़ करने के बाद आपको ऑडियंस देना होता है बजट एंड ड्यूरेशन देना है मीडिया देना है और लास्ट में कॉल टू एक्शन जैसे यहाँ पे हमारा कॉल टू एक्शन है कॉन्टैक्ट फॉर्म सेट करना रहेगा। मैसेज में ऑटोमेटिक चैट रहेगा। तो हर एक का वो थोड़ा सा डिफरेंट रहता है बट ओवरऑल जो एक बेसिक तरीका है वो सिमिलर है। तो अगर आप प्रमोशन से इसे सीखेंगे, आपको एड भी बहुत इजी से इजीली रन करना आ जाएगा। ना मैंने टॉक अबाउट लीड जनरेशन तो आप यहाँ पे सबसे पहले कैंपेन का नाम मांगते हैं। Now for instance आज का मेरा जो कैंपेन है, मैं रीच आउट कर रहा हूँ वुमेन जो 35 से फिफ्टी के एज के ग्रुप के बीच में है and I want like you know invite them to join my business join my opportunity now यहाँ पे मैं नाम दूँगा फॉर इंस्टेंस आज का तारीख है twelfth so I have like you know women अब जैसे मैं ईस्ट में ये ऐड चला रहा हूँ I want to run my ad in east of the India and then women east और ये हो रहा है रन अगस्त बारह को, ठीक है? तो ये मैंने एड सेट यहाँ पे मैं तीनों का नाम सेम ही दूँगा। ये किस लिए देना होता है? कल को जब आपके ये ऑप्शनल है, ज़रूरी नहीं है। इससे आपके एड के परफॉर्मेंस पे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। लेकिन जब मैं नाम देता हूँ, कल को जब मैं बहुत सारे ऐड क्रिएट करना शुरू कर देता हूँ, मुझे नाम देख के पता चलता है कि ऐड कौन सा है। वरना मेरे लिए बहुत मुश्किल होगा ढूंढना मैं किस पर्टिकुलर ऐड की बात कर रहा हूँ। जस्ट फॉर that purpose तो यहाँ पे ऐड का नाम दे दिया I click on continue just a second okay so यहाँ पे जो कैंपेन uh, नाम मैंने दिया उसके बाद स्पेशल एड कैटेगरी तो नहीं है क्योंकि कोई पॉलिटिकल या socio political socio economical ad तो मैं नहीं चला रहा हूँ। यहाँ पे बाइंग टाइप ऑप्शन रहेगा और ऑब्जेक्टिव क्या है मेरा? लीड जनरेशन है राइट मुझे कॉन्टैक्ट फॉर्म सेट करना है और मुझे लीड्स लेके आनी तो इसको भी मैं चेंज नहीं करूँगा। तो पहले स्टेप में अगर आप देख रहे हो मुझे कुछ नहीं करना है। सारी चीज़ें एज सच जो है वैसी ही रहेंगी। बस मुझे यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करना है। एक स्टेप हो गया मेरा। तो कितना आसान है पहला स्टेप राइट लेकिन दूसरा स्टेप बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी देखो आपको कह रहा है कि आपने जो टर्म्स ऑफ़ सर्विसेज़ हैं वो एक्सेप्ट नहीं करे तो फेसबुक का जो भी टर्म्स ऑफ़ सर्विस है, जैसे व्यू टर्म्स इसको मैं एक्सेप्ट करूँगा। नाउ क्योंकि मैंने फेसबुक के टर्म्स एंड कंडीशन एक्सेप्ट करे, अब मैं ऐड चला सकता हूँ। Now you जब मैं दूसरे यहाँ पे सबसेट में आया ऐड के, यहाँ पे मुझे फिर बताता है कि आप जो लीड जनरेट करते हो, वो मेथड क्या होगा? क्या आप एक कॉन्टैक्ट फॉर्म सेट करोगे? क्या आप एक ऑटोमेटेड चैट सेट करोगे? या आपको कॉल्स मंगानी है? यानी यहाँ पे मुझे तीन ऑप्शन आते हैं और आपको खुद देखना है कि मैं किस चीज़ को लेके कन्वीनियंट हूँ। लेकिन तीनों चीज़ें कॉल टू एक्शन में नहीं आ सकती कि फॉर्म भी क्रिएट होगा, ऑटोमेटेड चैट भी सेट होगा, नहीं, एक चीज़ आप चूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे अगर आप चाहते हो कि आप एक फॉर्म सेट करो जहाँ पे आपके पास लीड्स आ जाएँ, तो आप इंस्टेंट फॉर्म पे क्लिक करोगे। आप चाहते हो कि मैसेज करें लोग और एक ऑटोमेटेड चैट रहे, तो आप एक ऑटोमेटेड चैट वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे। आप चाहते हो कि आप नंबर दे के लोग डायरेक्टली आपको कॉल नाउ का ऑप्शन आ जाए और लोग आपको कॉल करें, आप कॉल दे सकते हो। अभी आज का जो हमारा डेमो है वो रहेगा इंस्टेंट फॉर्म को लेके। नाउ यहाँ पे मैं कहूँगा लीड मेथड इंस्टेंट फॉर्म है।
और नाउ यहाँ पे मुझे एक एस्टिमेट आता है कि पर डे इतने लोगों तक पहुंचेगा और इतनी लीड्स आ जाएँगी आपके पास और पोटेंशियल रीच मेरे ऐड की इतनी है। लेकिन ये अभी के लिए बस एक एस्टिमेट है it does not matter क्यों? क्योंकि अभी मैंने ना ही अपने ऐड में ऑडियंसेस को सिलेक्ट किया है, ना ही मैंने बजट किया है, ना ही मैंने ड्यूरेशन सेट करी है, ना ही मैंने मीडिया ऐड किया है। तो ये एस्टिमेट अभी के लिए वैलिड नहीं है। यहाँ पे जब मैंने अब सेट किया कि मुझे तो लीड चाहिए इंस्टेंट फॉर्म क्रिएट करना है मुझे, उसके बाद यहाँ से आपको फेसबुक पूछेगा कि कौन से पेज के लिए। ना कुछ लोगों के पास मल्टीपल पेज होते हैं तो यहाँ पे आपको केयरफुल रहना है कि पेज कौन सा पिक कर रहा है। तो अगर आपका ये प्राइमरी पेज है, जिस पेज को आप यूज़ करते हो एड रन करने के लिए, आप उसी पेज को चूज़ करेंगे। ठीक है? तो यहाँ से मैंने इसको चूज़ किया। Now this is something interesting जो you know एक अच्छा फीचर है कि dynamic creative like you know creative elements provide करो आप, जैसे इमेज हो गया हेडलाइन हो गया, और ऑटोमेटिकली फेसबुक उनके कॉम्बिनेशन बनाएगा। तो यूजुअली जब आप काफ़ी हाई बजट के कैंपेन चलाते हैं और आप मल्टीपल एड चलाना शुरू कर देते हैं, तब आप डायनामिक क्रिएटिव ऑन कर सकते हैं। बट अभी के लिए ज़रूरत नहीं है, मैं डायरेक्टली आ जाऊँगा बजट एंड स्केड्यूल पे। यहाँ पे आप मैं लाइफ टाइम बजट चूज़ करूँगा एंड uh, क्यों? क्योंकि इससे मुझे आइडिया मिलता है कि मेरा जो एड है कब शुरू होगा, कब खत्म होगा, और मुझे फ़िक्र नहीं करनी पड़ती है कि मुझे मैनुअली ऑफ़ करना है। क्यों? क्योंकि मैंने एक टाइम लाइन लिमिट दिया है। My ad should be running from this date to that date now life time budget मैं कहूँगा मेरा जो बजट है नाउ जैसे पच्चीस सौ रुपए है मेरा। I want to spend twenty five hundred और मेरा जो एड है ये होगा रन आज से तो आज शाम को नौ बजे से मुझे इस एड को रन करना है। तो यहाँ पे मैं वही टाइम पोस्ट करूँगा और ये जो मेरा एड है ये चलना चाहिए पूरा संडे तक मैं इसको रन करूँगा शाम के नौ बजे तक। तो बारह से तेरह लाइक नो मैं दो दिन का एड चला रहा हूँ और मैं ट्वेंटी फाइव हंड्रेड स्पेंड कर रहा हूँ और यहाँ पे आ, मैं ड्यूरेशन सेट करी है। आज शाम को नौ बजे से चलेगा और फोर्टीन शाम नौ बजे तक मेरा लीड्स आना शुरू हो जाएगा। अगर आप देख रहे हो यहाँ पे एस्टिमेट चेंज हो रहा है। क्यों? क्योंकि आप मैंने बजट एंड ड्यूरेशन सेट किया। और अगर आप यहाँ पे देख रहे हो अभी का जो बजट है ट्वेंटी फाइव हंड्रेड रुपीज़ का और जो एक्चुअल टारगेट ऑडियंस है, इतनी लीड्स आ सकती है मेरे पास। लेकिन अभी ये लीड्स फिल्टर्ड नहीं है। क्यों? क्योंकि मुझे पता है मुझे कैसे लोगों तक पहुँचना है। तो मैंने क्या किया यहाँ पे, मैं यहाँ पे अब ऑडियंस चूज़ करूँगा। अभी मैंने क्या किया इस दूसरे वाले सेट में? दूसरे वाले सेट में मैंने इंस्टेंट फॉर्म चूज़ किया कि मुझे एक फॉर्म सेट करना है।
मैंने पेज चूज़ किया कि मुझे किस पेज के लिए ऐड चलाना है और यहाँ पे मैंने बजट एंड स्केड्यूल किया कि कितने दिन का ऐड रहेगा और कितना पैसा मैं इसमें इन्वेस्ट कर रहा हूँ। Then I will come to really important part जो है ऑडियंस। जैसे इंडिया में है, इंडिया में कहाँ पे है, तो मैं कहूँगा पीपल जो यहाँ के परमानेंट रेजिडेंट्स है, people living in this location. India में कहाँ पे, तो मैं कहूँगा जो कोलकाता में रहते हैं, तो मैंने कोलकाता चूज किया। Then आई से जो रहते हैं uh, और जैसे लाइक you know मैंने थोड़े और एलीट एरियाज लिए आसपास के, फॉर इंस्टेंस, राइट। Now मुझे इन तीन जगह से लीड जनरेट करना अपने लिए। तो अभी मैं क्या कर रहा हूँ, मैं काफी स्पेसिफिक हो रहा हूँ। अब मैं फेसबुक को कहता हूँ देखो आप लीड तो लाओगे, लेकिन कैसी लीड लाओगे? आप ऐसे लोगों को ढूंढोगे जो रहते हैं आसनसोल में, जो रहते हैं कोलकाता में, जो रहते हैं सिलीगुड़ी में, राइट। तो मैंने ये तीन लोकेशन चूज करी एंड then यहाँ से मैं बता दूँगा इसको एज ग्रुप। देखो मुझे यंग लोगों तक नहीं पहुँचना, ये मेरी अपनी चॉइस है इस एड से। I want to reach to women जो for instance like you know मुझे 40 से 50 वाले एज ग्रुप में टारगेट करना है, या फिर लाइक you know 35 से 45। Okay, now this is my ideal target segment, this is the set of women I want to reach. अगर मैं सिर्फ वुमेन तक ही पहुँच रहा हूँ तो आप देखोगे अगर आप मेल्स के साथ भी बिजनेस करना चाहते हो तब आप जेंडर चूज नहीं करोगे, आपका क्रिएटिव भी वैसा ही होगा। लेकिन अगर मैं सिर्फ वुमेन को टारगेट कर रहा हूँ तो यहाँ पे मैंने जेंडर वुमेन चूज किया। Now you look at it like you know मेरा जो एस्टिमेट है वो फिल्टर्ड हो रहा है। अब मेरी जो पोटेंशियल रीच है एड की वो फाइव लाख एटी थाउजेंड लोगों तक को मेरा एड दिख सकता है, लेकिन डेली बेसिस पे मिनिमम 3200 पीपल तक मेरा एड पहुंचेगा और मैक्सिमम 9300 तक। और पर डे बेसिस पे मुझे कितनी लीड्स आ जाएँगी, मिनिमम 18, मैक्सिमम 53। लेकिन अभी भी ये जो एस्टिमेट है ये काफी जेनेरिक है। क्यों? क्योंकि मैंने यहाँ पे जो ऑडियंस चूज करी है सिर्फ बेसिकली है ऑडियंस का कि जो इस इन एरिया में रहते हैं वेस्ट बंगाल के, जो 40 से 50 साल के बीच में है और वुमेन है। लेकिन यहाँ पे मैं आप डिटेल डेमोग्राफिक्स में जाके अपनी ऑडियंस को और फ़िल्टर कर सकता हूँ। जैसे जो इंटरेस्टेड हैं वर्क फ्रॉम होम बिज़नेस में तो जैसे मैंने वर्क फ्रॉम होम अगर किसका एम्प्लॉयर है, यानी वो घर से, उन्होंने अपने प्रोफ़ाइल में लिखा है कि वो घर से काम करती है तो क्या पता वो मेरे काम में भी इंटरेस्टेड हो राइट या जिनका इंटरेस्ट है वर्क फ्रॉम होम या जो इंटरेस्टेड है वर्क फ्रॉम होम अपॉर्चुनिटीज़ में, या फिर जो इंटरेस्ट है बिज़नेस में, या फिर जो इंटरेस्ट है मनी में राइट because you know मुझे ऐसे लोगों को ढूंढना है जिनका सिमिलर माइंडसेट है। यानी ऐसी वुमेन जो रहती हैं इन एरियाज़ में, जो 40 से 50 के बीच में है, जो work from home work from home opportunities money making business इन चीज़ों में ऑलरेडी इंटरेस्ट है। और वो कैसे पता चलता है आपकी एक्टिविटी से? अगर कोई ज़्यादा से ज़्यादा वर्क फ्रॉम होम चीज़ें ढूंढ रहा है तो फेसबुक ऑटोमेटिकली उन लोगों को पकड़ेगा मेरे बिज़नेस के लिए। तो यहाँ पे मैंने क्या किया? यहाँ पे मैंने रेलिवेंट ऑप्शन चूज़ किए और नाउ यहाँ पे जो मेरा एस्टिमेट आ रहा है वो आता है इतना। Maybe like you know that is my fix estimate और यहाँ से मैं अब अपनी ऑडियंस को मैं को और नैरो कर सकता हूँ, यानी एक्सक्लूड तो जो लोग ऑलरेडी ऑरिफ्लेम के साथ एसोसिएटेड है किसी तरीके से, उन तक मेरा ऐड नहीं पहुँचना चाहिए। तो आप देखो यहाँ से मैंने उनको एक्सक्लूड भी किया। ओके और यहाँ पे फिर एक और ऑप्शन आता है reach people beyond your detail target audience इस पे आप क्लिक करोगे, क्यों? क्योंकि फेसबुक कहता है कि कोई भी अगर और इंटरेस्टेड हो सकता है, उस तक भी मैं आपका ऐड पहुँचा देता हूँ। तो इसको मैं हमेशा क्लिक चेक करूँगा यस now ये मेरा फाइनल एस्टिमेट है on the basis of targeting on the basis of audience जो मैंने सेट करी। यानी कितनी लीड्स आ सकती है? Minimum 18 maximum 52 it means that अगर मेरा एड अच्छा परफॉर्म किया, मेरे पास आराम से 40 लीड्स आ जाएँगी पर डे की। तो it means that like you know close to 90 leads यहाँ से मैं एक्सपेक्ट कर सकता हूँ। Right so that is the amount of leads which I can expect it could go to hundred as well but बहुत मुश्किल है, क्योंकि आज के टाइम में जब आप एक अच्छी लीड लेके आते हो, उसके लिए आपको कॉस्ट भी देना पड़ता है।
Then यहाँ पे ऑप्शन है प्लेसमेंट्स का कि ऑटोमेटिक प्लेसमेंट जो रिकमेंडेड भी है, यहाँ पे फेसबुक आपको बता देता है कि मैं आपका ऐड हर जगह दिखा दूँगा। अगर आपका फेसबुक इंस्टाग्राम कनेक्टेड है then automatic placement बहुत अच्छा वर्क करेगा आपके लिए। और यहाँ पे ऑप्टिमाइज फॉर डिलीवरी क्योंकि मैं लीड्स लेके आ रहा हूँ तो इसको मैं चेंज नहीं करूँगा। यहाँ पे एक और ऑप्शन आता है कॉस्ट कंट्रोल का। इसका मतलब है मैं कैप लगा देता हूँ, मुझे पर लीड बीस रुपए से ज़्यादा नहीं चाहिए। अगर मैं ये कैप लगाता हूँ तो आप देखो फेसबुक कहता है कि नहीं, इस बजट में तो हो नहीं पाएगा। क्यों? क्योंकि you know that is how advertisement is happening here तो आप कहोगे, ठीक है, बीस रुपए नहीं तो ठीक है, तीस रुपए का कैप लगा देता हूँ मैं, तीस रुपए से ज़्यादा मैं लीड को नहीं दूँगा। Then Facebook कहता है हाँ ये पॉसिबल है तो I will try to provide you leads within that budget यानी तीस रुपए से ज़्यादा आपकी लीड नहीं जानी चाहिए। तो इसमें आपको ये एस्टिमेट मिलता है। तो may be like you know आपके आ, दो दिन में जितना बजट ज़रूरी नहीं कि आपका सारा बजट भी कंज्यूम हो जाएगा पच्चीस सौ का पच्चीस सौ लेकिन आ, आपको इस वाले एस्टिमेट के हिसाब से ऑन एन एवरेज ये पर लीड कॉस्ट आ जाएगा। तो अगर आप एक कैप भी रखना चाहते हो आप रख सकते हो। या अगर आप कहते हो नहीं फेसबुक में आपको फ्लेक्सिबिलिटी देता हूँ आप अपने एंड से देख लो जस्ट ऑप्टिमाइज my add वो भी आप कर सकते हो। Just try both variation that's as simple as that okay तो यहाँ पे जब मैं नेक्स्ट पे क्लिक करूँगा, अब ये फाइनल स्टेज है। ये तो मैंने एक्सेप्ट किया terms and conditions okay now ये फाइनल स्टेज है और इस स्टेज में मुझे क्या करना है, मुझे सबसे पहले मीडिया uh, सेलेक्ट करना है। हाँ अगर आपका इंस्टाग्राम कनेक्टेड है तो आप यहाँ पे अपने इंस्टाग्राम को कनेक्ट कर सकते हो सो that आपका जो एड है वो लोगों को फेसबुक पे भी दिखे और इंस्टाग्राम पे भी दिखे। That is the good thing right that makes lot of sense कि आपका इंस्टाग्राम भी है फेसबुक पेज के साथ साथ और आपने दोनों को कनेक्ट कर रखा है, क्योंकि कल को आपका जो एड है वो दोनों प्लेटफॉर्म पे लोगों को दिख रहा है और दोनों जगह से लोग आपका कंटेंट कंज्यूम कर रहे हैं। नाउ यहाँ पे आपके पास ऑप्शन आता है फॉर्मेटिंग का। क्या सिंगल इमेज आपको यूज़ करनी है वीडियो या कैरोजल कैरोजल में आप मल्टीपल इमेज ऐड कर सकते हैं। अगर आपको रूटीन दिखाना है, अगर आपको ज़िंदगी के डिफरेंट एस्पेक्ट्स दिखाने हैं, जैसे like you know lifestyle socialization a great career flexibility तो आप अलग अलग इमेज में इन चीज़ों को दिखाना चाहते हो, तब आप कैरोजल यूज़ कर सकते हो। और अगर आपने एक्सक्लूसिवली कोई like you know content design किया है, उसको भी आप चूज़ कर सकते हो। तो अभी मैं सिंगल इमेज और वीडियो पे क्लिक करके चूज़ करूँगा और यहाँ पे मैं <clears throat> ऐड मीडिया कर लूँगा। और अगर मेरे पास वीडियो है, वीडियो कंटेंट बहुत अच्छा वर्क करता है तो मैं यहाँ पे जो भी मैंने ऐड के लिए वीडियो बनाया है, उसको चूज़ करूँगा। अगर मेरे पास इमेज है तो मैं इमेज को चूज़ करूँगा। तो अभी के लिए like you know I will choose an image तो आई गो टू अपलोड तो अगर मैंने कैनवा में कोई अच्छा डिज़ाइन बनाया है या किसी और ऐप में वो डिज़ाइन बनाया है, वहाँ पे मैं जाऊँगा और वहाँ से मैं अपने लिए उस डिज़ाइन को अपलोड कर दूँगा, जो भी मैंने एक डिज़ाइन बनाया है, जो भी मैंने एक टीजर बनाया है, जो भी मैंने एक एड के लिए टेम्पलेट बनाया है। ओके तो यहाँ से जो भी मैंने इमेज चूज़ करी ऐड की, मैंने उसको सिलेक्ट किया और यहाँ पे आप देख रहे हो, नाउ मुझे बस दो स्टेप अपने ऐड के करने हैं कंप्लीट। एक, मुझे कैप्शन और हेडलाइन देना है और उसके बाद एक कॉन्टैक्ट फॉर्म सेट करना है और मेरा ऐड हो गया सेट। नाउ जब मैं यहाँ पे प्राइमरी टेक्स्ट में आता हूँ, यहाँ पे आप क्या टेक्स्ट दोगे? जैसे यहाँ पे जो मैंने अभी इमेज यूज़ करी है, क्योंकि मैं 40 से 50 एज की वुमेन को टारगेट कर रहा हूँ तो I am just telling them कि नेवर स्टॉप ड्रीमिंग अगर आपके ड्रीम्स हैं I have a perfect business for you कि इस उम्र में आप क्या कर सकते हो, घर बैठे बैठे फ्लेक्सिबिलिटी के साथ एक ऑनलाइन बिज़नेस सेटअप कर सकते हो और अपने ड्रीम्स को फुलफिल कर सकते हो, अपने ड्रीम्स को कंप्लीट कर you know achieve करोगे मेरे साथ। तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, मैं सबसे पहले यहाँ पे एक हेडलाइन देता हूँ सॉरी एक कैप्शन देता हूँ प्राइमरी टेक्स्ट में। जैसे for instance like you know तो मेरा प्राइमरी टेक्स्ट है, लेकिन फेसबुक मुझे ये कहता है कि आपका जो प्राइमरी टेक्स्ट है, आप एक हेडलाइन दे दो, आप एक अच्छा ये दे दो primary text but it's always a good idea आप थोड़े ऑप्शन भी दे दो। क्यों? क्योंकि मुझे कभी नहीं पता कि मे बी ये वाली कैप्शन लोगों के साथ कनेक्ट नहीं होती है, लोगों को समझ नहीं आ रही है। Maybe they you know relate to some of my other captions तो फेसबुक को मैं ऑप्शन देता हूँ कि आप ये वाला कैप्शन भी ट्राई कर सकते हैं। तो फेसबुक क्या करेगा, अपने आप उन कैप्शंस को ऑप्टिमाइज करेगा और जिस कैप्शन से आपको ज़्यादा रिस्पॉन्स मिलता है, जिस कैप्शन से लोग ज़्यादा जल्दी इंस्पायर होते हैं, उसी कैप्शन को फेसबुक लोगों तक दिखाना शुरू करेगा। तो जैसे मैंने एक दिया, start your online business and enjoy freedom and flexibility like never before. दूसरा हो सकता है लाइक you know नाउ मैंने दूसरा कैप्शन दे दिया। We offer your perfect opportunity to build and grow your business online right तो ऐसे ही मैं और पाँच तक कैप्शन दे सकता हूँ अलग अलग so that Facebook has the complete freedom to figure out कि सबसे अच्छी कैप्शन मेरे लिए कौन वर्क करती है। प्राइमरी टेक्स्ट के साथ साथ और एक इंपॉर्टेंट चीज़ जो है वो है हेडलाइन हेडलाइन आप यहाँ पे देखो एफ़ बी डॉट मी जहाँ पे दिख रहा है, यहाँ पे मेरी हेडलाइन दिखेगी। जैसे for instance like you know join my team now तो यहाँ पे मैंने एक कॉल टू एक्शन दे दिया। और maybe like you know I write something okay now you see जो भी मैं यहाँ पे दे दूँ साइन अप उतना स्ट्रॉन्ग कॉल टू एक्शन नहीं है तो साइन अप की जगह मैं कहूँगा अप्लाई नाउ क्योंकि एक क्विक एक्शन दिखता है, या लर्न मोर राइट एक बहुत ही अच्छा बिज़नेस है, आज ही अप्लाई करो मेरे बिज़नेस के लिए। तो अब जैसे यहाँ पे मैंने ये चीज़ डाली तो अभी मेरा जो एड है ऑलमोस्ट 90 परसेंट कंप्लीट हो गया है। क्यों? क्योंकि मेरे एड में सारे कंपोनेंट्स आ गए हैं। तो if I want to like you know expand my ad and see ये कैसे दिखता है लोगों को that is how ideally like you know people can visualize my ad यहाँ पे उनको मेरा कैप्शन दिखेगा। यहाँ पे जो मैंने एड के लिए इमेज चूज़ करी है वो दिखेगी। और इमेज में भी मैंने एक लेडी की इमेज यूज़ करी है जो लैपटॉप पे है और एक कैप्शन है नेवर स्टॉप बिलीविंग आज ही अपना बिज़नेस शुरू करो। और यहाँ पे मैंने लिखा है कि बहुत ही परफेक्ट बिज़नेस है वुमेन के लिए, आज ही अप्लाई करो। तो नाउ व्हाट विल हैपन यहाँ पे कॉल टू एक्शन क्या है? कॉन्टैक्ट फॉर्म लोग अप्लाई करें और अपना डिटेल भेजे कॉन्टैक्ट फॉर्म में सो that बाद में मैं उनको रिक्रूट करूँ अपनी अपॉर्चुनिटी मीटिंग में बुला के। तो वो मैं कैसे करूँ? अब मेरा लास्ट स्टेप है मेरे ऐड का, वो है कॉन्टैक्ट फॉर्म और वो मैं यहाँ से इंस्टेंट फॉर्म देखो आप, आपको यहाँ पे क्रिएट फॉर्म पे क्लिक करना है।
नाउ आप लाइक you know form का नाम दे सकते हैं और एक चीज़ जो आपको यहाँ पे समझनी ज़रूरी है, यहाँ पे जब आप फॉर्म सेट करते हैं, एक बार अगर आप बहुत ही अच्छा फॉर्म सेट करते हो, जब आप दोबारा से ऐड चलाओगे, आपको दोबारा से एक नया फॉर्म सेट नहीं करना पड़ेगा। आप इसी फॉर्म को रिपीटेडली यूज़ कर सकते हैं। तो ये चीज़ आपके लिए जानना बहुत ज़रूरी है कि हर बार जब मैं ऐड चलाऊँगा, मुझे अलग से फॉर्म क्रिएट करने की ज़रूरत नहीं है। जो मैंने ऑलरेडी एक फॉर्म सेटअप किया है, मेरे पास ऑप्शन आ जाएगा तो मैं उसी फॉर्म को चूज़ कर सकता हूँ। And how do I do that the easiest way is सबसे पहले मैं अपने फॉर्म को नाम दे दूँगा। जैसे लाइक you know ये है टाइटल आपने दिया इसको ऑनलाइन बिज़नेस फॉर वुमेन जैसे मैं एग्जांपल के तौर पे ले रहा हूँ राइट तो आपने जैसे फॉर्म को नाम दिया, कल को आप इसी फॉर्म को सिलेक्ट करेंगे और ये बार बार आपका रिपीटेड रहेगा। ना ये वाली जो इमेज है, आप देख रहे हो, ये जो इमेज आ रही है, ये मेरे एड की इमेज ऑटोमेटिकली ले रहा है। लेकिन यहाँ पे भी आप इमेज को चेंज कर सकते हैं, आप यहाँ पे अपना कोई दूसरा इमेज लगा सकते हैं। मे बी स्टेज पे हैं आप आप की कोई और बिज़नेस सेंट्रिक इमेज है जो आप लोगों को दिखाना चाहते हो, या फिर आप अपने एड का भी इमेज यहाँ पे रख सकते हैं, उसमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, जैसे अभी आपको दिख रहा है। तो जब मैंने अपने फॉर्म को नाम दिया, उसके बाद I get an option कि आपका इंटेंट क्या है। आपको ज़्यादा से आ, मतलब गिने चुने at the review step that gives people a chance to confirm their information यानी रिव्यू स्टेप आप डालना चाहते हो या आप बस वॉल्यूम्स पे काम करोगे। यहाँ पे दोनों option like you know okay है। हायर इंटेंट से क्या होता है, अब जैसे अगर मैं हायर इंटेंट चूज़ करूँगा, लास्ट में जब मैं सबमिट करूँगा अपना फॉर्म, मुझे ऑप्शन आ जाएगा क्या आप ये डिटेल देना चाहते हो, तो आप रख भी सकते हो, नहीं रख भी सकते हो। रादर लाइक you know मैं मोर वॉल्यूम कर देता हूँ, क्या पता लोग कॉशियस हो जाए, अरे कुछ होगा तो नहीं, मेरा नंबर मिसयूज तो होगा नहीं, कुछ जो भी हो सकता है। तो rather than that I will not do it अभी, बट आप कर सकते हैं, ऐसा कोई लाइक you know बुरी बात नहीं इसमें। तभी मैं कहता हूँ एक्सपेरिमेंट करो so that you figure out कि आपको मोर वॉल्यूम से अच्छी लीड्स मिलती है या जब आप यहाँ पे हायर इंटेंट चूज़ करते हैं। तो अभी जैसे मैं मोर वॉल्यूम पे क्लिक करता हूँ, उसके बाद मेरे पास ऑप्शन आता है इंट्रो का, और इंट्रो में देखो आप अपनी बैकग्राउंड इमेज को चेंज कर सकते हैं। यानी यहाँ पे अगर आप कोई और इमेज रखना चाहते हैं तो जो फेसबुक एड इमेज का साइज़ होता है 1200 इंटू सिक्स टू एट पिक्सल्स, उसी साइज़ में आप एक इमेज को यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। और यहाँ पे देखो हेडलाइन टेक्स्ट आता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे आपको लोगों को बताना है कि you know what is basically like you know what exactly is the kind of action और know something they should be subjected to, उनको क्या करना है। तो यहाँ पे हम हेडलाइन टेक्स्ट डालते हैं।
Apply for my online business ये जैसे मैं सैंपल के लिए ले रहा हूँ। नाउ यहाँ पे और भी चीजें हैं यूजुअली लाइक you know यहाँ पे स्क्रोल करने का ऑप्शन आता है, आप हो ही नहीं रहा है तो इसको मैं अभी क्लोज कर दूँगा। फिर मैं आऊँगा थर्ड वाले सेक्शन में जहाँ पे मुझे लोगों से क्वेश्चन पूछते हैं। अगर आप देखोगे यहाँ पे अभी मुझे क्या क्वेश्चन दिख रहा है, email ID, full name, email ID तो मुझे चाहिए नहीं। तो यहाँ पे लेकिन एक चीज है जहाँ पे लोग आपको बताते हैं डिस्क्रिप्शन, let people know कि आप इस इंफॉर्मेशन का क्या करोगे। यहाँ पे ये डिस्क्लेमर देना बहुत जरूरी है। जैसे आई, किस लिए चाहिए आपको information, I will use this information to contact you, that's it, as simple as that. ये इंफॉर्मेशन मैं किस लिए यूज कर रहा हूँ, सो that मैं आपको कॉन्टैक्ट कर सकूँ। और यहाँ पे आप देखो आपके पास ऑप्शन है कि आप क्वेश्चन यहाँ से भी सेट कर सकते हैं, और यहाँ से एक ऑटोमेटेड भी ऑप्शन आ जाता है, अभी वो दिख नहीं रहा, इसको भी मैंने क्लोज कर लिया। फिर मेरे पास ऑप्शन आता है प्राइवेसी का, और प्राइवेसी के लिए मैं फिर से फेसबुक में जाऊँगा और यहाँ पे मैं आपके फेसबुक पेज का लिंक उठाता हूँ और इस लिंक को मैंने यहाँ से कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट कर दिया और इसको भी मैंने ऐसे किया। एंड फाइनली एक कंप्लीशन आता है, यानी अगर आप किसी ने आपका फॉर्म पूरा फिल किया तब उनको क्या मैसेज आएगा। Headline could be simple, thank you, right? और इस डिस्क्रिप्शन में आप लिख सकते हैं जैसे I have got your details and we will contact you shortly. Usually यहाँ पे लाइक you know देखो व्यू वेबसाइट का ऑप्शन दिख रहा है, लेकिन यहाँ से जब मैं स्क्रॉल करता हूँ मुझे कुछ भी ऑप्शन नहीं दिख रहा है। तो यहाँ पे अभी ये फॉर्म में थोड़ा ग्लिच है फेसबुक के एंड से, इसको मैं कैसे दूर करूँ? अभी जो भी यहाँ पे मैं डिटेल लिख सकता हूँ मैंने लिख दिया, अभी मैं इसको कहूँगा पब्लिश करो, लेकिन ये पब्लिश होगा नहीं। क्यों? क्योंकि ये कहेगा अभी कुछ एरर है, तो पहले अब मैं इन एरर्स पे काम करूँगा। ये देखो यहाँ पे मुझे कुछ लिखना है, तो आप इस ग्रीटिंग को रिमूव भी कर सकते हैं अगर आप लिखना नहीं चाहते हो कुछ, ठीक है। तो मैंने जैसे इस ग्रीटिंग को रिमूव किया, please provide a valid URL. अब जैसे यहाँ पे था thank you I have got your details, will contact you shortly. अगर कोई आपका फॉर्म फिल करता है उसके बाद आप देखो आपके पास ऑप्शन आता है आप उनको क्या एक्शन लेने को कहते हो। अगर आप चाहते हो कि आपका वो कोई पीडीएफ डाउनलोड करें तो आप डाउनलोड का ऑप्शन देंगे और यहाँ पे आप लिंक देंगे कि उनको कहाँ से क्या डाउनलोड करना है। अगर आपके पास ऐसा कुछ मैकेनिज्म नहीं है, आपके पास वेबसाइट नहीं है तो आप यहाँ पे कॉल बिज़नेस भी कर सकते हैं कि आप मुझे कॉल कर सकते हैं। और कॉल टू एक्शन मैं डाल दूँगा कॉल now और यहाँ पे फिर आपको नंबर देना पड़ेगा कि कहाँ पे कॉल करना है। और यहाँ पे जो भी आपका एक Susmita can you please ping me your number क्योंकि आपका मैं यहाँ पे कॉन्टैक्ट फॉर्म सेट कर रहा हूँ it is a good idea to just like you know वैसे लाइक you know आप अपना सेपरेटली कर सकते हैं। मैं यहाँ पे एक टेम्पररी नंबर ऐड करता हूँ it's okay okay. अभी भी क्या हो रहा है, अब मैं पहले क्या करूँगा, मैं डायरेक्टली इसको पब्लिश नहीं करूँगा। मैं देखता हूँ क्या मेरा फॉर्म सही से सेट हो गया। तो लोगों को ऐसे दिखेगा पहले। कॉन्टैक्ट इंफॉर्मेशन ईमेल और ये मिल रहा है। नहीं, मुझे तो कॉन्टैक्ट में और भी चीज़ें चाहिए। तो what will I do is अब मैं वापस जाऊँगा यहाँ पे और यहाँ पे मेरे फॉर्म का ये नाम है। फॉर्म टाइप में मैंने चूज़ किया। इंट्रो भी मैंने रिमूव ही कर दिया। क्वेश्चंस में मैं यहाँ पे देख सकता हूँ कि मुझे क्या क्या क्वेश्चन चढ़ाने आप देखो यहाँ पे you know email address है तो मैं यहाँ पे कहूँगा कि मुझे जस्ट अ सेकंड इसको मैं डिलीट करूँगा ईमेल आईडी की ज़रूरत नहीं है, मुझे उनका नाम चाहिए, मुझे उनका सिटी चाहिए राइट मुझे उनका करंट ऑक्यूपेशन चाहिए, मुझे उनका फ़ोन नंबर चाहिए। ओके अब ये वाली सारी डिटेल्स मुझे उनसे मंगानी है। नाउ मेरा कॉन्टैक्ट फॉर्म ऑलमोस्ट सेट है। क्यों? क्योंकि मुझे आ, कोई भी जब आ, मेरे एड पे क्लिक करेगा अप्लाई now पे तो डायरेक्टली लाइक you know सबसे पहले क्या होगा यहाँ पे जो हमने ग्रीटिंग रखी है वो मेरा फॉर्म का नाम आ जाएगा which will prompt them कि आप यहाँ पे अपना इंफॉर्मेशन दे दो। तो उनका पूरा नाम उनका सिटी उनका मोबाइल नंबर और जब ये आ जाएगा ऑटोमेटिकली मेरी प्राइवेसी पॉलिसी में मैंने अपने लिंक दिया है तो वो लिंक वहाँ पे उनको डिस्प्ले हो जाएगा। और कोई जब मेरा like you know form fill करता है, उनको मेरे एंड से एक thank you message भी जाएगा कि मेरे पास आपकी डिटेल्स आ गई है, मैं आपको शॉर्टली कांटेक्ट करता हूँ। And then call to business का भी ऑप्शन है और अब इसको मैं पब्लिश करूँगा। तो अगर आप देखोगे जब मैं अब पब्लिश किया, अब ये फॉर्म यहाँ पे एक सेट हो गया है ऑनलाइन बिज़नेस फॉर वुमेन करके। तो कल को जब मैं दोबारा से भी एड रन करूँगा I do not have to create a new form इसी फॉर्म को मैं यूज़ कर सकता हूँ। So that's why I will recommend you कि जब आप एक फॉर्म सेट करते हो, एक बहुत ही अच्छा फॉर्म सेट करो सो that आप उसको रिपीटेडली यूज़ कर पाओ। और उसके बाद मुझे क्या करना है? उसके बाद अब मेरा एक लास्ट स्टेप है, जो कि पब्लिश है।
और जब मैं पब्लिश करूँगा, मेरा जो एड है वो रिव्यू में चला जाएगा और आइडियली हाफ़ एन आवर के बाद अप्रूव हो जाएगा या डिसअप्रूव हो जाएगा। That will depend upon my content और अगर मेरा एड अप्रूव हो जाता है, यहाँ पे अपने एड्स मैनेजर में मुझे आराम से इसके सारे मैट्रिसेस पता चल जाएँगे। तो इट्स एड्स मैनेजर में आके मुझे इजीली पता चलेगा, ओके ये वाला जो एड है, जैसे अभी ड्राफ्ट है क्योंकि मैंने इसको पब्लिश नहीं किया, तो अगर मैं इसको पब्लिश करूँगा ये इमीडिएटली स्केड्यूल में चला जाएगा। क्यों? क्योंकि क्योंकि मैंने आज इसको आज शाम के नौ बजे से रन करना शुरू किया है, तो ये नौ बजे ऑटोमेटिकली रिव्यू में चला जाएगा। और अगर इसको मैं अभी समझो कि चार बजे से रन करूँगा तो चार बजे ये रिव्यू में चला जाएगा। और एक बार जब ये अप्रूव होता है तो आपको यहाँ से पता चलता है कि अभी आपको क्या रिज़ल्ट मिल रहे हैं, ऑन ऑन फेसबुक लीड कितनी मिल रही है, कितने लोगों ने आपका फॉर्म भरा है, कितने लोगों तक आपका एड पहुँचा है, आपकी पर लीड कितने की पड़ रही है आपको, अभी तक अगर आपका बजट बाईस सौ का है, पच्चीस सौ का है, कितना अमाउंट आपने स्पेंड किया है। अगर आपको लगता है कि काफी अच्छा एड परफॉर्म कर रहा है, आप इसको रन होने देंगे। और अगर आपको लगता है कि लीड काफी कॉस्टली हो रही है या मेरा एड बस बजट कंज्यूम कर रहा है लेकिन लीड्स नहीं आ रही हैं, तो आप इमीडिएटली से अपने कैंपेन को ऑफ करेंगे। I will recommend कि तीनों सेट को ऑफ करो। जैसे यहाँ पे मैंने ऑफ किया, ऐसे आप अपने कैंपेन को ऑफ कर सकते हैं। नाउ अगर ये कैंपेन आपका खत्म हुआ और आपको समझो कि पच्चीस सौ रुपए में आपके पास सौ लीड्स आ गई या 80 लीड्स आ गई, लेकिन कन्वर्शन बहुत अच्छा रहा, लोगों ने ऑर्डर प्लेस करे, कुछ लोग सीरियसली काम कर रहे हैं, और कल को आपको दोबारा से नया एड क्रिएट करने की जरूरत भी नहीं है। आप इसी एड को डुप्लीकेट करेंगे और डुप्लीकेट में फिर आप अपना बजट और ये करेंगे तो आपका एड दोबारा से एक रेलिवेंट लुक लाइक ऑडियंस को दिखना शुरू हो जाएगा। But only if I know कि this ad has performed really, really well and uh, whatever I have invested is worth it. Okay? So uh, ये काफी आसान तरीका है रन करने का। I'm sure you got the clarity on to ad manager today and uh, एक लीड एड कैसे सेट करना है और एक एड के लिए किन चीजों पे हमें यूजुअली फोकस करना चाहिए। Now we have some time, अगर आपके कुछ क्वेश्चन है तो आप क्यू एंड ए में पूछ सकते हैं। Do you have any questions guys? अभी क्यू एंड ए ओपन है, चैट में भी आप पूछ सकते हैं।
पूनम का क्वेश्चन है कि प्रमोशन अगर स्टार्ट करना है तो पहले कौन सी पोस्ट डालें? मैंने प्रमोशन का जो ट्रेनिंग किया था, काफ़ी क्लियरली बोला मैंने, उसमें मैंने एग्जांपल भी दिखाए थे कि किस तरीके के पोस्ट आप प्रमोट कर सकते हैं। इसका मैं आपको क्विकली आंसर ऐसे दे सकता हूँ। अगर आपकी पोस्ट से एक मैसेज जा रहा है, एक कॉल टू एक्शन जा रहा है, यानी you know आप किसी आ, आ, का टेस्टिमनी शेयर कर रहे हैं, चाहे वो प्रोडक्ट टेस्टिमोनियल हो, चाहे वो आ, एक बिज़नेस की सक्सेस टेस्टिमनी हो, उस चीज़ को आप प्रमोट कर सकते हैं। आप आपने एक बहुत ही अच्छा ट्रैवलॉग बनाया है अपनी ट्रैवल एक्सपीरियंसेस का जो आपने अभी लाइक you know अभी तक ऑरिफ्लेम से लिए हैं, उसको प्रमोट कर सकते हो। सी the idea is कि जो भी कंटेंट आपको आइडेंटिटी आपके पास लीड्स आ सकती हैं, उस वाले कंटेंट को आप प्रमोट कर सकते हो थोड़ा थोड़ा करके, ठीक है? व्हाट्सएप में कुछ इश्यूज़ आ रहे हैं, क्योंकि ये ना चीज मैंने एक दो लोगों से सुनी है कल से कि उन्होंने व्हाट्सएप का लिंक डाला था, व्हाट्सएप का ऐड चलाया था और उनका पेज एड अकाउंट ब्लॉक हो गया है। तो मे बी शायद लाइक you know WhatsApp को लेके कुछ नई पॉलिसीज़ लेके आ रहा है फेसबुक। तो अभी के लिए I will recommend कि अभी आप अपने व्हाट्सएप को लेके ऐड मत चला दो, बट ऐसा कुछ लाइक you know official नहीं है कि ऐसा हो रहा है। Just that like you know कल को couple of brand partners reached out to me कि उन्होंने व्हाट्सएप पे ऐड चलाया था, तब जाके उनका अकाउंट ब्लॉक हो गया। But there is nothing official statement regarding this, so this is something I can not you know back up with a valid claim कि ऐसा होता है, uh, क्योंकि lot of the times it could be like you know अगर रिपीटेड वायलेशन है या आपके कंटेंट में प्रॉब्लम है। Okay, so that is something you should understand. Uh, do we have any other questions? Okay, uh, so no question. So what I will do in that case, uh, Bharti जो आपका क्वेश्चन है तो आपको थोड़ा ऑडियंसेस पे सही से काम करना चाहिए, क्योंकि uh, जो फेसबुक का सक्सेस रेट है वो 80% है। यानी अगर आपके पास 10 लीड्स आती हैं, 10 में से दो मेल मेंबर हो सकते हैं, because like you know कभी कभी काफी लोग अपना जेंडर मेंशन नहीं करते हैं फेसबुक पे, तो फेसबुक भी खुद कहता है कि मेरा जो ऑडियंस का एक्यूरेसी है वो 80 परसेंट है। लेकिन अगर आपको बहुत ज़्यादा मेल लोग ही रिप्लाई करते हैं it means that कि लाइक you know आपको ऑडियंसेस में ज़्यादा अच्छे से काम करना चाहिए, आपको ज़्यादा से ज़्यादा फ़िल्टर डालने चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा नैरो करो आप अपनी ऑडियंस को। जितना आप ब्रॉड रखोगे ऑडियंस को, जितना आप जेनरिक रखोगे ऑडियंस को, उतना ही आपको ये प्रॉब्लम ज़्यादा फेस करनी पड़ सकती है। So that's why like you know be specific कि मुझे नैरो ऑडियंसेस में काम करना है, जिन लोगों को ऐसी प्रॉब्लम होती है। आदिति का क्वेश्चन है कि अगर कोई लीड फिल करता है तो वो कहाँ पे शो होती है? अभी मैंने आपको बताया एड्स मैनेजर में जो आपको रिज़ल्ट का ऑप्शन दिखता है, वहाँ से भी आप लीड डाउनलोड कर सकते हैं। और एक और चीज़ होती है, जस्ट अ सेकंड, क्योंकि अब ये जो पब्लिशिंग टूल्स है ना, ये बिल्कुल बिज़नेस स्वीट में माइग्रेट हो गया है। तो यहाँ से हम देखते हैं whether that option is still there. ठीक है, तो अगर यहाँ से अभी दिख नहीं रहा है तो आपका सिंपल तरीका वही है जो हमने पहले डिस्कस किया था। मैं यहाँ पे फिर से एक बार दिखाता हूँ। जब मैं अपने फेसबुक एड्स मैनेजर में जाता हूँ और मेरा जो एड्स एड रन होता है, ठीक है, तो यहाँ पे आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिखता है रिज़ल्ट का, राइट। तो यहीं पे आपके पास एक ऑप्शन आ जाएगा ऑन फॉर्म लीड, जैसे 20 लीड्स, तो आपको यहीं से उस पर क्लिक करना है और वो यहाँ से डाउनलोड हो जाएँगे, रिज़ल्ट से आपकी लीड डाउनलोड हो जाएगी, ठीक है। So that is where you can download your leads. अपने एड्स मैनेजर में यहाँ पे रिजल्ट्स में जाके आप अपनी लीड्स को डाउनलोड कर सकते हैं। Bharti, I think like you know आज की ट्रेनिंग में मैंने फिल्ट्रेशन पे ही काफी डिटेल अकाउंट दिया था कि ऑडियंसेस को जितना ज्यादा हो सके, जैसे एज ग्रुप कम रखो, इंटरेस्ट वही डालो जो फीमेल सेंट्रिक इंटरेस्ट हैं, ज्यादा इंटरेस्ट भी मत डालो, uh, एक स्पेसिफिक लोकेलिटी या एक स्पेसिफिक जियोग्राफी या एक स्पेसिफिक सिटी में टारगेट करो। That is like you know the only way आप अपनी लीड्स को बेटर तरीके से फिल्टर कर सकते हैं।
Okay, so what I will do is now I will close the session. और जो हमने कल सेशन किया था पेज एंड एड्स मैनेजर को लेके और आज का जो ट्रेनिंग है, मैं दोनों का रिकॉर्डिंग आपको ग्रुप में भेजता हूँ। Then you can you know go through the training again if needed. So thank you so much for joining and take care of yourself. Bye.